एक बात याद रखना, हर एक इनसान को इस दौर से गुसरना ही पड़ेगा क्योंकि आज जो बेटा है कल को वो बाप और धादा जरूर बनेगा क्योंकि यही कुदरत का नियम हर इससे कोई बचने ही सकता सदियों से लोगों को कहते सुना है कि साठ के बाद जो बुड़े होते हैं वो बच्चों की तरह बताव करने लगते हैं अगर ये बात सच है तो आप सब इसे मानते क्यों नहीं है जिस तरह आप अपने बच्चों को समालते हैं अगर उसी तरह अपने माबाप को समालने लगेंगे तो वो कभी भूज नहीं लगेंगे सच तो यह है कि आपने अपने बाप को देए बलकि बेटे को कोई हो है